बिहार में निवास प्रमाण पत्र Online kaise banaye जाता है, आज के वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आप यह जान लें कि निवास प्रमाण पत्र को ही आवासीय प्रमाण पत्र या मूल निवास प्रमाण पत्र या इंग्लिश में रेसिडेंट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट के नाम से भी जाना जाता है। यदि कहीं पर आपको इन चारों में से कोई भी नाम लिखा हो तो इसका मतलब निवास प्रमाण पत्र ही होता है, कंफ्यूज मत होना। और हाँ, जब आप अप्लाई करते समय फोटो अपलोड करेंगे तो उसे आप सेल्फ अटेस्टेड कर ले, मतलब आप अपने फोटो पर सिग्नेचर कर ले, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर देगा। और हाँ, वीडियो के लास्ट में मैं आपको फ्री गिव अवे भी देने वाला हूँ, जिसे सुनकर आपका दिल बहुत खुश हो जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। So let's jump to the tutorial. तो आपको किसी भी ब्राउजर पर जाकर आरटीपीएस सर्च करना है और इस वेबसाइट पर आ जाना है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दिया हूं। तो यहां पर आपको सामान्य प्रशासन विभाग पर क्लिक करके आवासीय प्रमाण पत्र का ऑप्शन शो कर देगा। तो इसको सेलेक्ट करके अंचल स्तर वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है। तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो सबसे पहले आपको जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपने नाम को फिल कर लेना है। जब मैं यहाँ अपने नाम को इंग्लिश में टाइप करूंगा तो यह हिंदी में ऑटोमेटिक ट्रांसलेट होकर चला आता है। और यहाँ पर एक चीज बताना चाहूंगा कि यह हिंदी में ट्रांसलेट मोबाइल में नहीं होता है, इसके लिए आप खुद से हिंदी में टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नेम ऑफ फादर और नेम ऑफ मदर वाले ऑप्शन में कैंडिडेट के पिता और माता के नाम लिख देंगे। और यदि आप किसी शादीशुदा महिला के निवास प्रमाण पत्र बना रहे हैं तो नेम ऑफ हस्बैंड में उसके पति का नाम लिख देंगे। और अब कहता है कि मोबाइल नंबर ऑफ अप्लीकेंट, तो यहाँ पर आप अप्लीकेंट के मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी भी दे सकते हैं और नहीं भी, यह आपका ऑप्शनल है। लेकिन आप मोबाइल नंबर दे देते हैं तो यह आपके मोबाइल पर एप्लीकेशन नंबर भेज देगा, जिससे यदि आपका रिसीविंग हेरा भी जाएगा तो इससे आप अपना सर्टिफिकेट निकाल सकते हैं। यह सब चीज फिल कर लेने के बाद आपको यहाँ एड्रेस को फिल करना है। तो सबसे पहले आप अपने स्टेट को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आप अपने अनुमंडल को सिलेक्ट कर लेंगे और प्रखंड आपका कहाँ पड़ता है उसको सिलेक्ट कर लेंगे। अब स्थानीय निकाय के प्रकार में ग्राम पंचायत, नगर परिषद, नगर निगम, नगर पंचायत में आप जिस निकाय में आते हैं उसको सिलेक्ट कर लेंगे और आप अपने वार्ड नंबर को फिल कर देंगे। फिर अपने गांव के नाम को टाइप करना है, पोस्ट ऑफिस को टाइप कर लेना है और आपका थाना जहां पर पड़ता है उसको फिल कर लेंगे और लास्ट में अपना पिन कोड को फिलअप कर देंगे। इतना हो जाने के बाद आपको अपना फोटो को अपलोड कर लेना है। और अब यहाँ आता है आधार संख्या। यहाँ पर आप ध्यान दें कि यदि आप अपना आधार नंबर यहाँ डालते हैं तो आपके आधार से जो भी नंबर लिंक होगा उस नंबर पर ओटीपी जाएगा, जिस जिसे आपको फिल करना होगा। और यदि आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको इसे फिल नहीं करना है और नीचे निवास के प्रकार में अस्थाई को सिलेक्ट कर लेना है और लास्ट में कैप्चा को फिल करके प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने फॉर्म को मिला लेना है। यदि कहीं पर कुछ गलती है तो एडिट पर क्लिक करके एडिट कर लेंगे, अन्यथा अटैच एनेक्सर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको जो भी प्रूफ अपलोड करना है उसको सेलेक्ट करके अपलोड कर लेंगे और सेव एनेक्सर पर क्लिक कर देंगे और अब आपको सबमिट का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो हमारा निवास प्रमाण पत्र अप्लाई हो चुका है। यह हमको 10 कार्य दिवस यानी 10 दिन ब्लॉक ओपन रहेगा आज से, उतना समय में हमको बनकर तैयार हो जाएगा। और यदि किसी को अप्लाई करने में दिक्कत हो रही है तो मेरे इस व्हाट्सएप पर अपना डॉक्यूमेंट भेज दे, मेरा टीम आपको फ्री में अप्लाई करके दे देगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।